Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस मलाई कोफ्ता की रेसिपी शेयर करूंगी। इससे हम वाइट ग्रेवी के साथ बनाएंगे और साथ में नान भी बनाएंगे, जो कि एक परफेक्ट डिनर है मलाई कोफ्ता। इसके लिए हम कुछ तैयारी करते हैं। ये हमने एक भगोने में एक गिलास पानी गर्म होने के लिए रखा है। जब हमारा पानी अच्छा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें दो प्याज लंबे लंबे स्लाइस में कटे हुए, दस बारह काजू और चार हरी मिर्च सबको बॉयल होने के लिए रख देंगे। जब हमारा प्याज अच्छा नरम हो जाएगा तब हम इसे ठंडा करके इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम नान की तैयारी करते हैं। यहाँ हमने एक कप मैदा लिया है और आधा कप गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें हम पाँच छोटी चम्मच दही डालेंगे या आप दो बड़े चम्मच इसमें दही डाल लीजिए। आधा चम्मच इसमें हमने नमक डाला है और आधे चम्मच से थोड़ा कम बेकिंग सोडा और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे। यहाँ हमने एक छोटी चम्मच ऑयल डाला है। सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे का एक डो तैयार कर लेंगे। डो को हम ज़्यादा टाइट नहीं गूँथेंगे, बस रोटी जैसा डो हम तैयार करेंगे, ना ज़्यादा टाइट और ना ज़्यादा सॉफ्ट ही हो। डो हमारा तैयार हो गया है। ऊपर से एक चम्मच ऑयल की लगाकर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। एक कपड़े से डो को कवर कर दीजिए। अब हम मलाई कोफ्ता की तैयारी करते हैं। ये हमने 200 ग्राम पनीर लिया है और तीन उबले हुए आलू लिए हैं। सबसे पहले हम पनीर को ग्रेट करेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम आलू को भी ग्रेट कर लेते हैं।
आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाएंगे। चौथाई चम्मच हमने नमक डाला है और ये मैदा है। दो बड़े चम्मच भरकर इसमें हम मैदा डालेंगे। सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर डो थोड़ा गीला सा लग रहा है तो थोड़ा सा मैदा आप और डाल लीजिए। मैदा हमारे कोफ्तों को तलते समय फटने नहीं देगा, ये एक बाइंडिंग का काम करेगा। ये देखिए, अब हम इसके कोफ्ते तैयार करेंगे। कोफ्ते आप बड़े छोटे जैसे साइज के बनाना चाहें बना लीजिए। हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। यहाँ कुछ काजू हमने काट कर रखे हैं। दो तीन काजू के टुकड़े हम कोफ्तों में भरते जाएंगे। आप चाहें तो प्लेन कोफ्ते भी यहाँ बना सकते हैं। अच्छी तरह से कोफ्ते को चिकना कर लेंगे हाथों से। इसी तरह से हम सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। अच्छे से चिकना कर लेते हैं। ये लीजिए, इसी तरह से हमने सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम एक प्लेट में मैदा लेंगे और जो हमने कोफ्ते बनाए थे उन्हें अच्छे से मैदा में कोट कर लेंगे। ये हम इसलिए कर रहे हैं कि जब हम अपने कोफ्ते कढ़ाई में डालें तो ये फटे नहीं, मैदा कोफ्तों को फटने नहीं देगा। अच्छी तरह से कोफ्तों पे मैदा लपेट लीजिए। कढ़ाई का तेल अच्छा गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और धीरे-धीरे अपने कोफ्तों को डालेंगे। कढ़ाई में जितने कोफ्ते आ जाएं आप उतने कोफ्ते कढ़ाई में डाल दीजिए। जब कोफ्तों का कलर एक साइड से गोल्डन हो जाए तभी आप कोफ्तों को पलटकर दूसरी साइड से फ्राई कीजिए। कोफ्तों को ज़्यादा हाथ से टच मत करिए क्योंकि ज़्यादा कंचनी लगने से ये कोफ्ते टूट सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर हमारे कोफ्तों पे आ चुका है। अब एक एक कर हम सारे कोफ्तों को निकाल लेंगे।
हमारे कोफ्ते बनकर तैयार हैं। अब हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ये जो हमने प्याज, काजू और हरी मिर्च उबाली थी, इनको पानी के साथ ही हम पीस लेंगे। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक बड़ा चम्मच हमने ऑयल लिया है। जब तेल गरम हो जाए तो उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और दो हरी इलायची और सात आठ काली मिर्च। सभी को अच्छे से चटकने तक गरम करेंगे। मसाले भुन गए हैं। अब हम अपना पेस्ट प्याज, हरी मिर्च और काजू का इसमें डाल देंगे। चलाते हुए हम अपने मसाले को भूनेंगे। साथ में हम यहाँ पर एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट भी डाल देते हैं और सबको लगातार चलाते हुए भूनेंगे। ये खड़े मसाले हम निकाल देते हैं क्योंकि इनका फ्लेवर जितना आना था हमारे तेल में आ चुका है। हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच दही डालेंगे। आप जब भी ग्रेवी में दही डालिए, गैस की फ्लेम आप मीडियम कर लीजिए। चलाते हुए ग्रेवी में दही को मिक्स करिए ताकि दही ग्रेवी में जाकर फटे नहीं। ये देखिए, अच्छा बॉयल आने लगा है ग्रेवी में और दही भी बढ़िया पक चुका है। ग्रेवी पहले से बहुत कम रह गई है। अब हम इसमें आधा गिलास दूध डालेंगे। दूध डालने से ग्रेवी में एक बहुत ही अच्छा कलर आता है। आप चाहें तो यहाँ पर पानी भी डाल सकते हैं, पर हमने यहाँ ग्रेवी में दूध डाला है। ग्रेवी ने ऑयल छोड़ दिया है। अब इसमें आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। साथ में थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए। हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी पक चुकी है। एक चम्मच इसमें चीनी डालेंगे, क्योंकि मलाई कोफ्ते में हल्का सा मीठापन बहुत अच्छा लगता है। ग्रेवी पक चुकी है, इसने ऑयल भी छोड़ दिया है। हमारी ग्रेवी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे ढककर पाँच मिनट के लिए हम और पका लेते हैं।
अब इसमें हम एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और सबसे लास्ट में इसमें आधा चम्मच गरम मसाला। ये हमने एक बड़ा चम्मच Malai भी इसमें डाल दी है। हमारी रेसिपी का नाम मलाई कोफ्ता है, तो इसमें Malai तो जाएगी ही। कोफ्ते हमारे पहले ही तैयार हो गए हैं, ग्रेवी भी मलाई कोफ्तों की बनकर तैयार है। अब हम Naan बनाने की तैयारी करते हैं। आटे को रखे हुए पूरे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। एक बार अच्छे से आटे को फिर से गूंथ लेते हैं और इसे बढ़िया चिकना कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया सॉफ्ट डो हमारा बनकर तैयार है। थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। अब हम अपने Naan बेलना शुरू करते हैं। आटे की लोई तैयार करेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर लोई को हाथों से बड़ा कर लेंगे। लोई के ऊपर थोड़े से कलौंजी के सीड्स डालेंगे और थोड़ा सा धनिया भी चिपका देंगे। धीरे से लोई को पलटकर सूखा आटा लगाएंगे और अपने Naan को बेल लेंगे। Naan को आप पतला ही बेलिए। हमने इसमें गेहूं का आटा भी मिलाया था, इसलिए Naan बेलने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। Naan के उल्टी साइड अच्छी तरह से आप पानी लगा लीजिए ताकि Naan हमारा तवे पर अच्छे से चिपक जाए। Naan बनाने के लिए आप लोहे के तवे का ही यूज़ कीजिए, नॉन स्टिक तवे पर Naan नहीं चिपकेगा। ये देखिए Naan हमारा फूलने लगा है। अब हम तवे को उल्टा करके Naan को चारों तरफ से सेंक लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया Naan फूल रहा है। चारों तरफ से अच्छे से Naan को आप सेंक लीजिए ताकि Naan हमारा बिल्कुल भी कच्चा ना रहे।
लीजिए, हमारा बिल्कुल बाजार के जैसा Naan बनकर तैयार है। Naan को धीरे से कंचली से निकाल लीजिए। Naan के ऊपर Butter लगाइए। लीजिए, हो गया हमारा Naan तैयार। कोफ्तों को प्लेट पर रखेंगे। ऊपर से जो हमने ग्रेवी तैयार की थी कोफ्तों के ऊपर डाल देंगे। देखिए कितनी स्मूथ और कितनी बढ़िया ग्रेवी हमारी मलाई कोफ्तों की बनी है। और साथ में ये लीजिए गर्मा गर्म Naan. हो गया ना हमारा परफेक्ट डिनर तैयार, malai kofta with butter naan. आपको हमारी ये मलाई कोफ्ता और Naan की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और यदि आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.